की चपेट में नहीं आ रहे। ये जो बल, जो जितवा रहा है और जो जीत रहा है, क्योंकि इंडिया जीत रहा है, तो सवाल कर रहे हैं कि अब एक मंत्री ने तो बोल दिया, Congress के नेता भी हैं, वो मंत्री भी हैं कर्नाटक के, कि डॉल रखी हुई थी, मूर्तियां तो थी नहीं, ये
डॉल क्या होती है?
गुड़िया गुड़िया रखी हुई थी रामलला की
Congress को, Congress को गुड़िया से बहुत प्यार है, गुड़िया गुड़िया गुड़िया। <coughs> एक कोई बात हुई भला, ऐसे खराब बात है, अच्छी बात नहीं है।
जी।
देखो क्या है कि इस सारी टिप्पणी पे मैं आपके चक्र में फंसूंगा नहीं।
जी नहीं, हमको फंसाने के लिए थोड़ी पूछ रहे हैं हम आपको।
मैं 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 दो दिन मैं अभी जब मैं लैंड किया तो मैं लैंड करते मैं रोया।
जी।
ऐसा कुछ खास बात नहीं थी, मैं आया हूं बस इतना ही तो था, पर मुझसे रहा नहीं गया।
जी।
मुझे लगा कि दिन है और मैं उतरा और मैंने अभी तो ताजा ताजा एयरपोर्ट बना है तो वहां क्या भगवान के चरण होंगे, फिर भी मैंने अपना माथा पृथ्वी पर रख दिया, मैं लेट गया।
जी, शीश नवा दिया।
हाँ, मुझे लगा कि आज बड़े दिन में आया हूं, ये तो बहुत साढ़े पांच सौ साल इसी सरयू ने लाल पानी देखा है, रक्त देखा है। वो किसके लिए गए? वो सिर्फ ये चाहते थे कि जिस एक परमात्मा के नाम पर उनकी सुबह होती है, राम राम भैया राम राम, बच्चा पैदा होता है, कान में बुआ कहती है राम, जाता है पूरा गांव कहता है राम का नाम सत्य है। ये जो विरोध कर रहे हैं ये भी जब जाएंगे तब भी गांव कहेगा राम का नाम सत्य है, पर ये तब सुन नहीं पाएंगे, इनका दुर्भाग्य होगा, तब सुन नहीं पाएंगे।
जी। जी।
तो मेरा कहना यह है कि एक पंक्ति गोस्वामी जी ने उन सब के बारे में लिख दी है, दो पंक्तियां।
जी।
एक तो वो जो टिप्पणियां कर रहे हैं और जो अभी भी नहीं समझ पा रहे, वो अर्धाली ये है, जाको प्रभु दारुण दुख देई ताकि मति पहले हर लई, पहले हर लई। दिनकर जी ने इसका अनुवाद किया, जब नाश मनुज पर छाता है
जी। पहले विवेक मर जाता।
पहले विवेक मर जाता है। एक तो ये, हमको दो महीने पहले फोन आया कि कुमार विश्वास जी इक्कीस बाईस तारीख लिख लीजिए, अयोध्या में आ, ये समारोह है और आपको रहना है, जो कुछ दो चार हजार लोग रहेंगे। मुझे तो अंदाजा भी नहीं था, मैं बड़ा प्रसन्न हुआ। तब से मैं इसे गूंगे के गुड़ की तरह अंदर अंदर छुपाए छुपाए अपना काम करता फिरता रहा कि मैं जाऊंगा मैं जाऊंगा।
जी।
कुछ हमारे मित्र ऐसे हैं जिनमें मेरे भी मित्र हैं, आपके भी मित्र हैं, रोज रात आप भी दांत घिसते हो उनके साथ रोज, हाँ वो मुर्गे लड़ाते हो ना आप अवध के नवाबों की तरह, और फिर जो कम लड़ता है फिर उसको पीछे से कुछ कुछ लड़, लड़ता क्यों नहीं है, आप रोज काम ये करते हो।
जी। जी। जी।
पहले हम भी आपके साथ करते थे, पर फिर भगवान ने हमारा उद्धार कर दिया और हम यहाँ आ गए।
जी जी जी। देखिए, उद्धार वहीं हुआ है, वहीं से हुआ है शुरू।
नहीं नहीं, देखिए, राम ना होते ना जीवन में, अगर आध्यात्म ना जाना होता, मां से ना पड़ी होती मानस, तो आज हम सरयू के किनारे बैठकर यह पुण्य ना भोग रहे होते, हम भी दारू का हिसाब दे रहे होते कितनी कहाँ गई कैसे गई।
ये भगवती की कृपा है, सरस्वती की कृपा है, इनकी कृपा है जिनके दरबार में बैठे हैं, उन्हीं की कृपा है।
बिल्कुल सही बात है ये तो।
दूसरी पंक्ति है, जाको प्रभु दारुण दुख देई ताकि मति पहले हर ले।
जी।
जिनको निमंत्रण मिला उसके बाद भी जिन्होंने कुचर्चा की या आगे कब आएंगे नहीं आएंगे, उनके लिए एक पंक्ति है, सकल पदार्थ हैं जग माही, कर्महीन नर पावत नहीं। हो सकता है उनमें इतना विवेक ना हो कि वो इसको, इसकी महत्ता समझें। खूब खूब चुनाव लड़ें, एक दूसरे के खिलाफ हरा दें, सरकार बना लें, कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में, हिमाचल में, जहां जहां बनानी है सब बनाएं। लोकतंत्र में अच्छा काम है। लोकतंत्र की रोटी अलटती पलटती रहनी चाहिए। ये किसने कहा? लोहिया जी ने, समाजवाद के बड़े नेता।
बिल्कुल।
और लोहिया जी की बहुत बड़ी किताब है, आप सब जरूर पढ़िएगा सब दर्शक, राम कृष्ण और शिव। हमारे समाजवादी मित्रों को जरूर पढ़नी चाहिए। उन्होंने कहा ये तीन लोग इस देश की प्राणवायु हैं। अब आप सांस ही लेना बंद कर दोगे फिर कहोगे मैं मर गया, तो भाई साहब इसमें मेरा कोई दोष थोड़ी, आपने सांस ही नहीं लिया, आप मर गए, इसमें मैं क्या कर सकता हूं?
ए, आप, आप तो अभी आप किसी दल के साथ नहीं है, लेकिन जो आ, कुछ विश्लेषक हैं और नेतागण हैं वो कहते हैं ये संघ और भारतीय जनता पार्टी का एक इवेंट बन के रह गया है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है।
नहीं, मैं तो नहीं हूं भाजपा में, मैं तो आया हूं, आप भी नहीं है। आप में से कोई भाजपा में है क्या जी? देखो मना कर रहे हैं तो सब। जय सिया राम। वो, वो,
इनकी, इनकी नानी ने इनको मना नहीं करा होगा,
वो क्या कह रहे हैं आगे जो सज्जन बैठे हैं वो कह रहे हैं मैं सनातनी हूं।
सनातनी है
अब आप बताइए, अब आप ये बताइए, कोई मुझसे कहता है मंदिर फला पार्टी ने बनवा दिया, फला प्रधानमंत्री ने बना दिया, फला मुख्यमंत्री ने बना दिया, त्रैलोक्य के स्वामी का घर बनाने की औकात अभी किसी प्रधानमंत्री किसी मुख्यमंत्री की हुई नहीं है। ये बनाएंगे जिसकी रचना चांद तारे ये जमी सोचो जरा, जिसकी रचना चांद तारे ये जमी सोचो जरा, उसका मंदिर तुम बनाओगे अमा सोचो जरा। हम सबको, प्रधानमंत्री जी को, प्रतिपक्ष के नेताओं को, जिनका नाम ही शंकर पर है मल्लिकार्जुन, जिनका नाम राम पर है येचुरी जी सीता राम, और जिनके पोते ने कहा राम नहीं हुए, जिनके बाबा का नाम ही भगवान का पर्यायवाची था करुणा निधि,
जी, जी, जी,
वो कहते हैं राम नहीं हुए। पोता बोला राम नहीं हुए,
उन्होंने तो सनातन को भी बहुत बुरा भला कहा।
उन्होंने कहा राम नहीं हुए, मैंने कहा राम नहीं हुए और बाबा हो गए तुम्हारे, बड़ा मुश्किल काम है।
<laughs>
तो उन सबको ये समझना चाहिए कि राम, कृष्ण और शंकर इस देश की सांस में समाये हुए हैं, इसके कण कण में समाये हुए हैं। आप
लेकिन आप कह रहे हैं कि कण कण में समाये हैं, लेकिन कई लोग तो सबूत मांगते रहे और अभी भी सबूत मांग रहे हैं, कह रहे हैं garbhagriha में मंदिर नहीं बन रहा, अभी भी बहुत कुछ बातें कह रहे हैं। कई कई नेताओं की तो नानी कहती थी कि ऐसे मंदिर में राम कैसे आएगा।
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं, देखिए नहीं नहीं, ये क्या है, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में लोग बोल सकते हैं।
जी।
ये दुर्भाग्य है कि 29 साल कोर्ट के दरवाजे पर 200 करोड़ लोगों की आस्था खड़ी रही। मुझे गर्व है कि मैं भारत में रहता हूं, जहां एक भी व्यक्ति ने कोई हिंसक प्रतिवाद नहीं किया, केवल हिंसा सही और कहा कि भगवान का घर तो एक दिन लेके रहेंगे, एक ना एक दिन लेके रहेंगे। कभी ऐसा नहीं हुआ। अच्छा छोड़िए, चलिए, नाम सुनावे। इस देश में आदमी इन चीजों से जगता है, रास्ते में रात को अकेला लौटता है ना बस अड्डे से और अंधेरा आ जाए तो यही बोलता है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे।
जी।
ऐसा बोल।
आप, आप इससे क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं?
इस देश में बड़ा अद्भुत, मैं तो हंसता हूं, आनंद लेता हूं, आप भी लिया करो, गुस्सा मत हो ना जितने लोग देख रहे हैं। 29 साल मुकदमा चला किस बात पे कि राम हुए या नहीं हुए, और आखिरी चरण में जब सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा था, उन्हीं दिनों रामनवमी की छुट्टी पड़ गई, तो कोर्ट बंद हो गया। तो मैंने मिलॉर्ड को फोन करा, मैंने कहा साहब अगर नहीं हुए तो छुट्टी क्यों हुई, और छुट्टी हुई है तो हुए ही होंगे।
<laughs>
यहाँ तो चलता रहता है, समय समय की बात है। कभी कभी पुलिस किसी की भैंस ढूंढती है और वक्त बदल जाता है तो पुलिस उसे ही ढूंढती है।
जी। जी।